Hello all, welcome back to my channel. आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। और आज की जो रेसिपी है वो है शादियों में मिलने वाला मूंग दाल का हलवा, जिसे हम कोई ज़्यादा तामझाम नहीं करेंगे। यहाँ पे एकदम इंस्टेंटली इसे बनाएंगे। इसका प्रीमिक्स जो है वो आप आराम से वन मंथ तक स्टोर करके रख सकते हो और जब चाहे तब आप हलवा बना के खा सकते हो। यहाँ पे हमें एक कप पीली मूंग की दाल लेनी है, जिसे चार से पाँच बार वॉश करके एक तरफ रख देना है पानी निकाल के। मीनवाइल हमें चाशनी रेडी करनी है। यहाँ पे आपको एक कप शुगर लेनी होगी, उसके अंदर आपको तीन से चार कप पानी ऐड करना होगा। मैंने यहाँ पे तीन कप पानी ऐड किया है। इलायची तीन से चार ऐड कर दी है। पाउडर होगा तो इलायची का पाउडर, केसर भी ऐड कर सकते हो। केसर के स्ट्रिंग्स आपको छः से सात ऐड करने होंगे और उसके बाद इसे अच्छे से बॉईल आने देना है जब तक कि शुगर मेल्ट ना हो जाए। यहाँ पे हमें चिपचिपी सी चाशनी बनानी है। यहाँ पे एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनानी। चाशनी को ढक के एक तरफ रख देंगे और जो दाल को हमने अच्छे से धो के रखा था उसे आपको एक पैन में ड्राई रोस्ट करना होगा जब तक कि कलर चेंज ना हो और इसका जो मॉइस्चर है वो कम्प्लीटली चला ना जाए तब तक। दाल जैसे एकदम कुरकुरी हो जाएगी, कड़क हो जाएगी, उसके बाद आपको इसे कम्प्लीटली ठंडा कर लेना है। मिक्सर जार में ले लेना है। मिक्सर जार में आपको एक टेबलस्पून सूजी और एक टेबलस्पून बेसन ले लेना है और इलायची के कुछ पीसेस दाने आपको ऐड करके इसे पीस लेना है, रवा जैसे पीसना है और फिर ये प्रीमिक्स बन जाएगा। ये प्रीमिक्स को आप एक महीने तक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हो। अब ये प्रीमिक्स बन के तैयार है। अब आगे का प्रोसेस ऐसे होगा, एक पैन में आपको आधा कप घी लेना है, आधे से थ्री फोर्थ कप घी, घी भी आप यूज़ कर सकते हो। फिर ये प्रीमिक्स को इसके अंदर ऐड करना है और अच्छे से भून लेना है जब तक कि घी पूरी तरीके से रिलीज़ ना हो जाए। आपको इसे लो फ्लेम पे ही भूनना है। उसके बाद आपको जो चाशनी हमने रेडी की है वो गरम चाशनी आपको इसमें ऐड करना है। जब स्लाइटली गोल्डन कलर आएगा इस प्रीमिक्स को तब। यहाँ पे आप चाहे तो ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो। मैंने चार tablespoon coarsely grind dry fruits add किए हैं, उसे भी अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद इसमें गरम गरम चाशनी लो फ्लेम पे ऐड करेंगे, या तो आप फ्लेम को ऑफ कर दीजिएगा फिर चाशनी ऐड कीजिएगा। केयरफुली चाशनी, पूरी चाशनी को ऐड करना है और फिर अच्छे से इसे मिक्स करना है जब तक कि ये जो दाल है वो चाशनी को पूरी तरीके से एब्जॉर्ब ना कर ले। यहाँ पे एकदम सॉफ्ट जैसे जो हलवा है वो बन के रेडी हो जाएगा। इसके लिए हमने ज़्यादा पानी ऐड किया था चाशनी में और लो फ्लेम पे ही ये पूरा प्रोसेस आपको करना है और हलवा जैसे कंसिस्टेंसी जब तक ना आए तब तक इसे अच्छे से मिक्स करते रहना है।
अब यहाँ पे आप चाहे तो ड्राई फ्रूट ज़्यादा कम केसर अभी भी ऐड कर सकते हो, जैसे आपको पसंद है वैसे। और कम्प्लीटली इसे मिक्स करना है। और यहाँ पे आप देख पाओगे कि बबल्स जैसे उठेंगे और एकदम से लिक्विड ही पहले टेक्सचर आएगा, फिर एकदम हलवा जैसे ये बन जाएगा। बहुत ही टेस्टी और इंस्टेंटली बना हुआ ये मूंग दाल का हलवा एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और ये हलवा आप चाहे तो गर्मा गर्म परोसे या फिर ठंडा भी परोस सकते हो। सो, आगे आपको कौन सी रेसिपी देखनी है ये भी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगेन लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you.